मैंने मर्द की बेबसी तब महसूस की जब मेरे वालिद कैंसर से जंग लड़ रहे थे और उन्हें सेहतयाब होने से ज़्यादा इस बात की फ़िक्र लाहिक थी कि जो कुछ उन्होंने अपने बच्चों के लिए बचाया था वो उनकी बीमारी पर ख़र्च हो रहा है और उनके बाद हमारा क्या होगा। मैंने मर्द की कुर्बानी तब देखी जब एक बाज़ार ईद की शॉपिंग करने गई और एक faimily को देखा जिनके हाथों में शॉपिंग बैग्स का ढेर था और बीवी शौहर से कह रही थी कि मेरी और बच्चों की ख़रीदारी पूरी हो गई, आपने कुर्ता ख़रीद लिया, अब कोई नई चप्पल भी ख़रीद लें। जिस पर जवाब आया, ज़रूरत ही नहीं, पिछले साल वाली कौन सी रोज़ पहनी है जो ख़राब हो गई हो, तुम देख लो और क्या लेना है, बाद में अकेले इस रश में कुछ नहीं ले पाओगी, अभी मैं साथ हूँ, जो ख़रीदना है आज ही ख़रीद लो। मैंने मर्द का इसार तब महसूस किया जब वो अपनी बीवी बच्चों के लिए कुछ लाया तो अपनी माँ और बहन के लिए भी तोहफ़ा लाया। मैंने मर्द का तहफ़्फ़ुज़ तब देखा जब सड़क क्रॉस करते वक्त उसने अपने साथ चलने वाली faimily को अपने पीछे करते हुए ख़ुद को ट्रैफिक के सामने रखा। मैंने मर्द का ज़ब्त तब देखा जब उसकी जवान बेटी घर उजड़ने पर वापस लौटी तो उसने गम को छुपाते हुए बेटी को सीने से लगाया और कहा कि अभी मैं ज़िंदा हूँ, लेकिन उसकी खींचती हुई कनपटियाँ और सुर्ख होती हुई आंखें बता रही थीं कि ढेर तो वो भी हो चुका। रोना तो वो भी चाहता है, लेकिन ये जुमला कि मर्द कभी रोता नहीं, उसे रोने नहीं देगा।